हाँ वही तो अब बात करते हैं किसकी रीजियो सेलेक्टिविटी की अब बात करते हैं कि साइकल एडिसन में जब रीजियो सेलेक्टिव आ जाए तो रीजियो सेलेक्टिविटी की केस में हमें कैसे करना है कैसे हम कोशन परफॉंग करेंगे तो उससे पहले तो ये समझ लो कि region selectivity होती क्या है क्या case पढ़ रहे हैं वोई? region selectivity का देखो region selectivity बोलते कैसे हैं और कब ये produce होती है region selectivity तब आज आती है concept में जब हमारे time और dynophile दोनों के दोनों क्या हो जाएं? unsymmetrical हो जाएं तो उस case में होता क्या है? हमें दो प्रोड़क्ट मेंते है तो एक होता है मेजर प्रोड़क्ट और एक होता है माइनर प्रोड़क्ट तो हमें मेजर प्रोड़क्ट को चूज करना पड़े तो इस कंडिशन को क्या बोलते है हम region selectivity क्योंकि हमें product का change करना पढ़ रहा है product को choose करना पढ़ रहा है कि कौन सा हमें prefer करना है measure या minor बाग करते देखो क्या कि जब dynophile जब क्या dynophile और dyn क्या हो जाए यह दोनों क्या है symmetric है भी जब हमारा dynophile NO2 और इधर क्या लगा हो cn लगाओ इधर कौन सा गुरूप हो cn3 और इधर कौन सा गुरूप हो सब्सक्राइब तो यह दोनों क्या है भाई यह भी unsymmetrical है unsymmetrical है और हमारा यह दी dynophile क्या है unsymmetrical है तो इस case में हमें दो product मिलते हैं भाई क्या product मिलेंगे इस case में हमें टो product मिलेंगे भाई product का chain कैसी होगा भJanई होगा क्या या तो cn3 के यह group और तो आसकता है या सीनस्तिरीकर यह group और तो ओर तो आ सकता है या फिर oh group के यह type ख्रूप के यह group और तो सकता है तो क्या हो जाएगा यह हमारा हो गया इस पर क्या, CS3 group या क्या हमसा आ गए यहां पर OH group, तो एक condition क्या है कि आईगी, भई, NO2 ऐसे आ सकता है, और यहां पर क्या सकता है, CN, दूसरा product इसमें formation क्या होगा दूसरा product formation क्या होगा, भई, CS3 और O5 इसको ऐसे रहेंगे, भई, यहां पर क्या सबता है, CN यहां पे क्या सबता है N O 2, तो possibility क्या हो गई, दो product की possibility हो गई एक ये बन गया और ये बन गया तब हम इन दोनों में से choose करेंगे कि कौन सा product हमारा selective होगा, किसको हम measure मानेंगे, तो ये condition हमें अब देखते हैं कि different, different अब होता क्या है देखो, कभी भी question में, डाइनो फाइल या डाइन इन में से एक भी symmetric मिल गया क्या, एक भी symmetric मिल गया तो हमारा product formation हमेशा एक ही होगा, जैसे देखो, अगर क्या किस कहा है, अगर डाइन डाइन या फिर डाइनो फाइल कोई भी क्या मिल गया, anyone symmetric मिल गया, क्या मिल गया हमें symmetric मिल गया तो जो हमारा product formation होगा हमें कैसा product मिलेगा, only one product मिलेगा, क्या मिलेगा only one product form होगा तो कैसे, देखो, question देख लेते हैं यहापर देखो अब देखो इस अपोज करूँ कि यह डाइन है, इस पर क्या है, Ns3 group है इधर क्या इस पर, Cs3 group है तो यह क्या होगा, अगर इसके साथ में कोई भी, एक वो ले लेता हूँ क्या, डाइन, तो यह क्या है हमारी symmetrical, तब इनका हम reaction कराते है, तो हमारा क्या, simple एक ही product formation होता है क्या, simple है, हमारा product formation हो, क्या है, यहाँ पर क्या Ns2, यहाँ पर क्या है Cs3, तो एक ही product क्यों कि इस में क्या है, एक unsymmetrical है और एक symmetrical है, वह यह क्या है हमारा symmetrical है, यह क्या है हमारा unsymmetrical है, बस मैं और portion देखते है, और portion देखो ठीक है यह होगे इसके साथ आज़ा हम क्या कर दे दाइन दाइन गो क्या लिए हमाज बार सिमेंट्रिकल तो इस पर क्या होगे अच्छा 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 आकाई एस कंडिशन में देखो अब इस कंडिशन में क्या होगे कोई बेख लेंड लाइस पर एन ओटो बागा दो इस पर बीका दो एन ओटो यहांपर क्या लगा तो यह क्या हो गया हमारा अंसिमेट्रिकल हो गया और यह क्या हो गया है तो इस केस में होगा क्या इस केस में भी नहीं सिमेट्रिकल ही हो गया क्या यह हमारा सिमेट्रिकल ही हो गया तो अगर हमें डाइज फाइल गार्ण ले टो अगर हमें जो हमासाँ, क्वेसाट फॉर्मिशन होगें क्या आएगा यह होगे क्या CS3 ग्रूफ ऊपर और नीचे NS2 ग्रूफ यहाँ पर क्या आजाएगा यहाँ पर CS3 ग्रूफ नीचे क्या आजाएगा CS3 ग्रूफ और इतर क्या आजाएगा और बात समझ मैं तो रीचियो सेलेक्टिव होने के लिए हमें जब प्रोड़क्ट सेलेक्ट करना पड़े तो हमें कंडिशन क्या है कि दोनों के दोनों हमारे अंसिमेट्रिकल होने तब ही रीचियो सेलेक्टिविटी का सवाल आता है तो कोश्चन जाल लिए अपतर जो करा ता बिल्पल बेसिक था कुछ दिमाद में लगा नहीं तो सिंपल एडिशन करना था तो ऐसे कोश्चन बहुत कम आते हैं कोश्चन आते हैं रीचियो सेलेक्टिव से या फिर 조ucaerdAL हो और सुंपल इसां अधिशन क्याएगी से के सब्चन पढ़ करेसे की सब्सक्रेंट के दोनों के दोनों डाइन फाइल और ये दोनों के दोनों क्या है कोई जू सब्सक्रार शेयु सबूइन पढ़ंकर करना नियुमं पढ़न करता हैं दोने के दोनों unsymmetrical है, दोनों के दोनों क्या है, unsymmetrical है, ठीक है, तो देखते हैं कि कैसी प्रोसीड करेंगा, अब देखो question, तो पहला question यह क्या हो, यह क्या है, O, C, S, Q, गुरूप, तो क्या हो गया, N, O, 2, गुरूप, अब देखो, यह भी unsymmetrical है, यह भी unsymmetrical है, ध्यान से द a cycle edition कराते हैं तो cycle edition कराने के बाद हमें product क्या मिलते हैं हमें 2 product formation मिलते हैं पहला formation क्या होगा यह double bond पीच में आ गया यहापे क्या गया OCS3 और जो यह NO2 गृुप है यह कहाँ चले गया इसकी थर्ड पोजिशन पर चला गया बात समझ में आ गया दूसरा प्रोड़क्ट हमें मिलता है दूसरा प्रोड़क्ट हमें इस केस में क्या मिलता है यह भई यहां पे क्या हो गया OCS 3 गुरूफ दूसरा प्रोड़क्ट हमें मिलता है N4 अब हम कैसे सेलेक्ट करें कि यह प्रोड़क्ट कि a product mayor होगा कि जो b product है यह调त जर रहोगा तो बहूत easy है कैसे हैं...? देखों बहुत easy, कैसे है beleza बहुत easy है ... देखों, निकालना अब देखना क्या है? उम्हें dyne देखना है तो dyne पे group क्या होता है? electron-donating group होता है dyne पे कौन सा group होता है, electron? donating group होता है तो एक डाइंग बना, तो फोच करो कि मैं यह simply डाइंग बनाती है, तो इसके उपर गुरूप क्या है, OCS3, सामने क्या है, हैलकाइन है, तो दिखो दो टाइप के इंटरेक्शन होते हैं, भाई यह एक इंटरेक्शन तो क्या हो रहा हुआ, यह NO2, इस तरह से इसके साथ आ र होगा, बात सामज मैं अब देखो, होता क्या है, कि यह क्या है, OCS3 के पास लोन बेर है, OCS3 के लोन बेर अपने जो डाइंग को देगा, तो यह ऐसा एक इंटरेक्टरों डेंसिटी को खीचेगा, तो यहां पर पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो जाएगा, तो नेगिटिव और पॉजिटिव क्या है, दोनों के बीच में क्या होगा, इंटरेक्शन होगा, जो इंटरेक्शन होगा, हमें इस केज में जो प्रोड़क्ट फोर्मेशन मिलेगा, कौन सा मिलेगा, बी मिलेगा, कौन सा प्रोड़क्ट फोर्मेशन होगे मिलेगा, हमें बी तो इस पे कैसा चार्जनरेट हो जाएगा नेगेटिव तब नोटु जब इस से लेक्ट्रोन खीचेगा तो यहां पे कैसा चार्जनरेट हो जाएगा पोजिटिव अब देखो जहां से अब यह क्या इंट्रेक्शन हो रहा है यह जो पोजिटिव नेगेटिव इंट्रेक्श जब पास पास में हो तो इस में किया है पोजिटिव और नेगिटिव चार्ट काफी दूर दूर है तो यह इंटरेक्षिन प्रीफर्न नहीं करेगा तो हमारा जो इसमें बोलत फोर्म हो सबस्ट आएगा तो हमारा मेजर फोर्डेक्षिन होते है। साहेगा, B यह आएगा, बात समझ में हैं और सारी कोश्चन करते हैं, और सारी कोश्चन करते हैं, प्रैक्पिस देखो, अब देखो कोश्चन क्या हैं, क्या है, प्लाज, C है, अब कैसे पता करें, कि CHOO grouping CN कि किस पर पोजिशन पर होगा 1-2 position पर होगा कि 1-3 position पर होगा simple heat की परजान इस पर होगा तो product इसमें क्या मिलेगी फिर से 2 product मिलेंगे तो CHOO यहाँ आ रहा होगा और CN यहाँ पर आ रहा होगा यह second condition क्या रही होगी second condition यह कि CHO यहाँ पर आ रहा होगा और CEM यहाँ पर आ रहा होगा बात समझ मैं तो देखो क्या से खरना है तब क्या गए? वही चार्ज लगुमा तो CHO क्या करेगा? सो इसमें कौन सा एलेक्ट्रोन डोनेटिंग गूरूप होना लगना चाहिए तो जब यह था बाता है फो जिए फो एलेक्ट्रोन डेंसिक खीचेगा तो यहाँ पर कैसा चार्ज लिएत हो जाएगा तो नेगिटीव फोजीटिटीव जब दोणी एक साइड आ रहा हो तो यह इंड्रेक्शन कौन सा होगा? गोड्र इंड्रीक्शन होगा तो इससे जो हमारा product formation मिलेगा हमें कौन सा product formation मिलेगा ए तो ये हमारा क्या होगा major product होगा बात समझ में आए ये जो नहीं बनेगा इस case में होगा क्या कि अगर हम क्या कर देते हैं हमें अगर product मिलता है काफी दूर दूर इंट्रेक्शन होगा तो हम इस इंट्रेक्शन को प्रीफर नहीं कर देख इसलिए हमारा product है यह formation नहीं होता, major product हमें क्या मिलता है, यह product मिलता है, बात सब्ज में और question देखाऊ, और question देखते हैं, यहांपे क्या लगाओ, बताओ कैसे होगा, बताओ कैसे होगा, बाई question में अगर तुमको यह opposite मिलता है, बाई question में तुम्हें ऐसे मिलेगा, तुम्हें अपने तरीके से खुड डाइनो फाइल को रोटेट करके लिखना पड़ेगा, तब product formation बनेगा, अब देखो, interaction दिखाना है, तो interaction क्या है, इस पे write, net Alice uses direct negative charge generate, इस पे कैसे charge generate होगा, तो तुम्हें automatically क्या करता है या तो तुम्हें डाइनो फाइल को rotate करके ऊपर, देखो ऐसे, या तो डाइनो फाइल को rotate कर दो क्या करो, यहां तो dinofil को on rotate OSs3, तो यहां पर कैसे चाल जा जाएगा, फिर negative charge यहां पर क्या बन जाएगा Contarch Indic intentions तो यहां पर कैसे प्हला case तो यहांता है क्याशा आखा यहांता है?, क्यास準 पै 순ड पर गुंब काशा आखा किस क्याखता है, कि छभ्त गाशा है, więc देखो, यह क्या हो गया, OCS 3, ऐसे ही है वो, अब तुम डाइनाफाइल को रोटेट करके लिखते हो, तो रोटेट करके जब डाइनाफाइल को लिखो गया, ऊपर क्या चला जाएगा, CHO, यहां पर कैसा चार्ज आ जाएगा, यहां पर क्या जाएगा, नेगिटिग चार्ज तो इस पर क्या सच्चा जाएगा, positive, तो यह interaction दो लोगो, क्या होगा, बैटर interaction होगा, यहां देखो, जब तुम यह interaction कराना है, अच्छा, तो तुम किसी एक को rotate कर लो, किसी भी एक को अपनी अपनी बर्जी से rotate कर लो, product same आना है, तो दाइनोफाइल को rotate करके देख लो, या दाइनो फाइल को हमें पलट ना पड़ेगा तो जब हम डाइनो फाइल को पलटेंगे तो हमारी condition कैसे आ जाएगी, इस type की situation बन जाएगी, तो हमारा जो product formation होंके आएगा, इस condition में, तो कैसा आएगा, भाई, OCHO गरूफ कहां गया, यह लग गया, OCHO गरूफ कहां चला गया, यह हमारा CHO गरूफ आ गया, बास समझ में आएग, अब तक क्या simple as चल गया है, ठीक है, एक दो कोशन और practice करते हैं, दो कोशन और practice करते हैं, दो कोशन और practice करते हैं, देखो कोशन, अब देखो कोशन कैसे करना है, कोशन कैसे करोगे, भाई भाई, क्या है, CS3 ग्रूफ प्रजेंट है, जो CS3 ग्रूफ प्रजेंट है, तो negative charge कहां पे, यहाँ बेजनरेट होगा, इस केसे में क्या है, यहाँ पे होगा, यहाँ पे, तो हमें प्लट के लिखना पड़ेगा किसको, डाइनोफाइल को, तो जब हम दाइनोफाइल को प्लट के लिखेंगे, तो हमारा डाइनोफाइल प्लट के कैसा आ जाएगा, तो हमारा negative charge donor के आ जाएगे, तो इसका product formation कैसा होगा, देखो, तो जो इसका product form होके आएगा, कैसा आएगा, यह oxygen, ऐसे bond formation होगा, यह double bond यहाँ पे है, दूसरा जिससे क्या होगा, तो यह condition हाएगी, यह COCS3, यह क्या होगा, CS3 group का आएगा हमारा, यहाँ पे आगया, यह CS3 group का आएगा, 1, 2, 3, तो CS3 group क्या जाएगा, CS3, COCS3, तो यह group क्या आ जाएगा, COCS3, तो हमारा product कैसे form हो जाएगा, COCS3, तो यह simplest चल रहा था, अभी कोई selection नहीं था, आप बस अभी क्या कर रहे है, हम Bonding को देख रही है कि bonding कैसे हो रही है, कि Dino File और Dino, उसमें, Dino File में, bonding कैसे proceed कर रहे है, हमें किसको rotate कर के, कैसे product formation करना है, अब देखते हैं, चीजो को और थोड़ा complicated कर देते हैं, चीजो को, और थोड़ा complicated कर देते हैं, तो फिर क्या, पहला case पढese पढ़ लिया है, की दोना क्या हो जाए अगर हमारे डाइनो फाइल या पहला किसकी का पढ़ेंगा अगर डाइन में दोनों सब्सुट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् तव केस तरफ्ट किया है जब जी समझ वाना हमारी कोषिंद क कोई से डोनिटिक इच वग्रों मैं है यहां पर कर देखो कोशिन कैसे करते हैं पहले कहना है यहां पर कोई है हमारा था देख कोषिन बात समझ में अब देखते हैं अब हीट की परजैंस पे कोशन कैसे होगा वही एड़ी के पास भी क्या टेंटेंशी देनी की है CS3 के पास भी क्या टेंटेंशी देनी की है अब सवाल ये उठता है कि पोजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज जनरेट कहा होगा बही अगर NS2 की बात करें तो NS2 के एकोडिंग नेगेटिव चार्ज यहाँ पर जनरेट होगा और CS3 के एकोडिंग नेगेटिव चार्ज यहाँ पर जनरेट होगा तो इस Case में हमें Jack क्या करना है, इस Case में больше जिसकी donating tendency ज्यादा होगी, डराइक्टी पेडिक रपॉसेर किसके होगा? वो किसके होगा, वो ही nėgative चार्ज को जन्रेट करेगा वह ही क्या चार्ज क्या करेगा? नीगति चार्ज चार्ज जन्रेट करेगा बई ये का एक चीज़ बड़े धीरे धीरे बड़े अलाम जो समझा रहा हूँ गलती नहीं होनी चाहिए बई डोनेटिक तंडेंसी किसकी होगी जिसकी जादा सबसे जादा डोनेटिक तंडेंसी होगी वही क्या करेगा नेगेटि चार्स को हमारा जन्रेट कर देगा, अब देखो, NH2 में और CN3 में, यह क्या है, प्लस M effect, यह क्या है, hyperconjugation effect, बाद समझेगा, अभी बदला उसी पीस में क्या है, band goes में, dime में ही क्या है, तो क्या, NH2 प्लस M effect है, तो यह क्या करेगा, easily, तो हमारा dominating group क्या हो जाएगा, इसमें, NH2 हो जाएगा, तो हमारा negative charge, ऊपर की बज़े कहा जाएगा, नीचे आजएगा, बास समझेगा, तो negative charge generate हो गया, अब हमें इसमें positive charge, जिसमें generate किस side होगा, इस side होगा, तो आप क्या करना पड़ेगा, हमें इस dynophile को फिर से rotate करके लिखना पड़ेगा, तो rotate करके जब लिखेंगे, तो हमार product formation क्या जाएगा, देखो कैसे हो जाएगा product formation, क्या हो गया, यह, यह, यह क्या आगया, ns2, यहापे कौन साथ group लग गया, cs3, उन साथ group लग गया हमारा cs3, तो n o 2 का आएगा, n o 2 घुम के आएगा, तो n o 2 हमारा कहाँ लग जाएगा, n o 2 हमारा ऐसे लग जाएगा, तो हमारा product formation conservative, यह product formation होगा, तो बात समझ वाएगा है, कि अगर दोनों के दोनों क्या लगए, डिफ्रेंट के लग गए, अब देखो और कोशन करते हैं अगर कोशन करते हैं और कोशन क्राइग करते हैं, दोनों के दोनों क्या होए, डिफ्रेंट आप देखो, ओ एच, अब पर क्या लग गया, o c s 3 घुम के लग जाएगा, ठीक है, बात समय मारा ही, आप एच लग गया हो, यह आप और o c s 3 group, अब देखो, अ यह कोई क्या ले लेता है, इस बार, star group ले लेता है, कोई, star group ले लेता है, बात समय मारा है, तो हीटिंग की परजाइंस पे जब हम इस reaction को प्रोसीड कराएं, अब देखो, यह क्या है, यह भी क्या है, यह लेक्रों डोनेट करेगा, तो नेगिट चार्ज इसकी वज़े से यही पर आना है, तब यह लेक्रों डोनेट करते है, तो इसकी वज़े से भी नेगिट चार्ज इहां पर आना है, तो इस condition में तो कोई चूज करना तुम्हें नहीं है, तो क्या हमारा product formation क्या आएगा, simply A, तो नेगिट चार्ज यहां पर जेनरेट हो गया, और positive चार्ज कहा यह लिए बात, OCST करीए तो यह गृूप कहां पर चल जाएगा, COOCST 3, बात समझ मैं, अगर तूसरा question देखो, अगर क्या लग जाए यहां पर भी, CST 3 गृूप लग जाए और यहां पर क्या लग जाए, OCST 3 गृूप लग जाए, बात समझ मैं, तो फिर हमारा कैसे करेगा reaction देखो, CM, heat की presence पर, अब देखो, यह क्या है, OCST 3, प्लस M के तुरूप देगा, तो नेकीट इंचार्जनरेट क्या कर देगा, यहां पर कर देगा, बोजिली इंचार्जनरेट का हो जाएगा, यहां पर हमारा product formation क्या हो जाएगा, easily, देखो क्या हो जाएगा, यहां पर क्य reaction देखते है, यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर हमारा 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 क्या हो जाएगा, यहां पर देखो, इसके साथ तो हमें कौन सा नेगर्टी चार्ज प्रीफर करना है? यह वाला, क्योंकि नाइट्रोजन के पास ज्यादा टेंडेंसी है, डोनेट करने की. था बाद करना है ठेलना है? यहां पर पास ने आएगा? यहां पर क्या गारेगा भार्द यहां पर क्या जाएगा तुम्हें कुम्हेंगा तो में एस switch रहे हैं की पंट फोम को डायर्ट किस may करणबंट कर दोगे किट पॉम में करणबंट कर दोगे तो हमारा जो final product हमें मिलेगा यांसे क्या मिलेगा देखो कैसे हैं तो अब्रॉबल vapor इसके बाद तो हमारा जो product form होके आया, किस reaction का, इस question से जो product formation होके आया, हमारा क्या product बना, हमारा यह product बना, तो उस religious activity, अब तक समझ मैं कि अगर डाइनोफाइल दोनों के दोनों different हो गए, तो हम किसके according reaction दो कराएंगे, जिस डाइनोफाइल, ओ सुरी, अगर हम डाइन बेंजी वोफ में, सुरी, one for die in system में, die in system में, अगर दोनों के दोनों गुरुप के होगे, different donating tendency के हो गए, तो हमें reaction किस के दुरुप राएंगे है, जिसकी donating tendency जादा होगी, तो reaction उसके according ही आगे फर्दर proceed करेगी, ठीक है, तो और कुछ और other question, और ट्राइब कर लेते हैं, अच्छे अच्छे से इतना ही तुमारा फाइदा है, देखो, और question कैसे करोगे, अच्छा सा question ने मिल रखो ही, देखो, question देखो, question क्या है, वो, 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 अच्छा से क्या आगे हमारा है, CS3, कैसे ग्रूप आगा, CS3, reaction कर आ रहे हैं, किस से, dying से, कोई भी यह dying ले लो, और को ले लो, या कोई भी dying ले लो, ठीक है, तो कैसे reaction करेगी है अच्छा से, वो यह क्या है, यहां पर नेगेटिग लोप है, तो negative charge generate कहां पर होगा है, यहां पर, तो इस dynophyl को हमें क्या पराना पड़ेगा, rotate कराना पड़ेगा, तो इस पर क्या आ जाएगा यहां पर, तो हम जब इसको घुमा के लिखेंगे, तो हमें क्या rough करके, इसको क्या करके लिख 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 करो, तो यहां पर क्या जाएगा positive और यहां पर, C, S3, यहां पर क्या आ गया, O, M, E, उसके बाद जो ओके आया क्या बना हमारा, anode, बास नाजे तो हमारा product जो बना इस case में यह product बना, अब तक हम selectivity कि इसकी देख रहे थे, diene में हम different substituent group की reactivity देख रहे थे, अब हम question को क्या कर देते है पोजिट कर देते, पहला क्या था कि बות group को बॉन गॉरूप को क्या क्यों हो, अगर हम क्या करें डाइनो फाईल में change ला दे, किसमें dinoφाईल में change ला दे? 3rd case देख रहे हैं, अगर हम dinoFā Ell में डॉन उनि गॉरूप को क्या कर दे? डिफ्रेंट कर देते रहे हैं, दोनों गुर्फ को पहले क्या था, सिंप्लेस केस दूसरा क्या था, चेंज ना रहे थे उसमें, तो थर्ड केस क्या था, कि अगर डाइनो फाइल में हो, इसमें, डाइनो फाइल में क्या आए, बोथ गुरूप क्या हो, बोथ गुरूप, करने के देखो कोशन के से करना है बुदा एक तरब लगा है जो एक तरब लगार ए को साईने माइब The थर्मली, दूसरा कोश्चन, एनस्टू, सी एस्टरी, सेकिन कोश्चन, देखा, तो कोश्चन फर्स्ट, कोश्चन सेकिन, देखो कैसे प्रोसीब करना है, पहले केसी में हमने क्या पढ़ा था, कि डाइन में दोनों गुरूप क्या थे, डिफ्रेंट ओनेटेग टेंडेंसी के अब हम क्या कर रहे हैं, हम डाइनोफाइल में दोनों गुरूप क्या कर रहे हैं, डिफ्रेंट ऐसे टेंडेंसी के लगा है, तो देखो, इस केस में नेगरी चार्स नहीं पर जनरेट होना है, अब ये दोनों गुरूप होंगे, अनोटू और सीन, अब हमें चेक करना है, कि NO2 बैटर इलेक्टरों विड्राइंग ग्रूप है कि साइनाइड बैटर इलेक्टरों विड्राइंग ग्रूप है तो NO2 क्या है बैटर इलेक्टरों विड्राइंग ग्रूप है तो NO2 की वज़े से चार्स कहां पर जनरेट हो जाएगा यहाँ पे क्योंकि NO2 क्या है पैटर रिड्रोईंग ग्रॉप है किस से साइनाइड से बास समझ मैं तो हमारा जो product formation होके आएगा इस case में कैसा product formation होके आएगा देखो कैसा आएगा यह क्या आजाएगा है यहाँ पे OCS3 यहाँ पे क्या आजाएगा यहाँ पे क्या आजाएगा हमारा साइनाइड आजाएगा बास समझ मैं वहीं इसी question के बाद कर लिए इतरब क्या है एंडियाइड ग्रॉप है इतरब क्या है किटो ग्रॉप है तो tendency के एक्सेप्ली tendency सबसे आएग किसकी होती है स्पा-टैअगर्फ ग्रॉप के लिए से जो हमारा positive charge generate होगा वोगिस side generate होगा इस side generate होगा इस side check करौो कि a setting should negative charge generate कि और वह हमारा इस side होगा तो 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 तुम इसको opposite करके लिगक दो ग्माके या फिर इस dyno को गुमाके लिख दो तो हम क्या कर रहे हैं? हम डाइनोफाइल को घुमाना इजी होता है क्या होता है डाइनोफाइल को घुमाना हमारा? इसी होता है तो हम इसको घुमा के लिए देते हैं जब इसको घुमा के लिए देंगे तो हमारा प्रोड़क्ट फोर्मेशन होके क्या है? देखो तो हमारा जो प्रोडिक्ट फोर्मिशन हो क्या जाएगा क्या जाएगा एस टू एन बास समझे मैं तो यह क्या बजाएगा